हेलो दोस्तों, आज हम क्लास सिक्स की NCERT की जो सीरीज स्टार्ट की हुई है उसका सेकंड लेसन डिस्कस करेंगे। How the dog found himself a new master, कि डॉग ने अपने आप को एक नया मास्टर कैसे पाया, अपने लिए उसने जो नया मास्टर ढूंढ रहा था डॉग कैसे पाया। तो इस लेसन को रीड करने से पहले हम कुछ बातें डिस्कस करेंगे। You may know that the dog and the wolf are closely related. You may also know something about how over the centuries human being have domesticated and tame with wild animals. Here is a story about how the dog become a tame animal. हम देखेंगे कि भाई जैसे वोल्फ है एक वो फ्री एनिमल है जो जंगल में घूमता रहता है, अपना खाना बनाता है, वैसे ही सेंचुरीज पहले, बहुत सारी सेंचुरीज से पहले जो डॉग है वो भी एक ऐसा ही एनिमल था। तो फिर आज जो डॉग हमारा जो पेट एनिमल है वो कैसे बना, ये देखेंगे हम आज, रीड करेंगे इसको। Dogs were one their own masters. Dogs were once their own masters and lived the way wolves do in freedom until a dog was born who was ill pleased with this way of life. Dogs were once their own masters. Dogs भी जो है अपने खुद के मास्टर्स होते थे and lived the way wolf do, और वो अपना एक फ्री वाला लाइफ जीते हैं, जैसे वोल्फ जीते हैं अपना फ्री वाली लाइफ, फ्रीडम वाली, वो वैसे जीते थे। Until a dog was born, जब तक एक ऐसा डॉग पैदा नहीं हुआ, who was ill pleased, जो नाखुश था, जो बिल्कुल भी खुश नहीं था, with the way of life, अपने जीवन के इस तरीके से। वो मतलब डॉग को बिल्कुल पसंद नहीं था कि भाई वो इधर उधर घूम रहे हैं, उसको ये चीज़ें पसंद नहीं थी। He was sick and tired, tired of wandering about by himself. वो जो है बहुत दुखी था और थक गया था। Wandering of life about by himself looking for food and being frightened of those who were stronger than he. वो मतलब वो थका हुआ था एक जगह से दूसरी जगह पर वेंडरिंग करने में, घूमने में, अपना भोजन ढूँढने में उनको जाना पड़ता था, कभी यहाँ और कभी वहाँ। और वो उनसे उसको काफ़ी डर था जो उससे ज़्यादा स्ट्रोंगर हैं, एनिमल्स जो उससे ज़्यादा स्ट्रोंगर है उनसे उसको काफ़ी डर था, इसलिए वो अपनी ज़िंदगी से खुश बिल्कुल भी नहीं था। He thought it over, decided that, uh, he thought it over and decided that the best thing for him to do was to become the servant of one who was stronger than anyone on earth, and he set out to find such a master. He thought it over and उसने सोचा कि अब बहुत हो चुका है, and decided that the best thing for him to do was become the servant of one. और उसने अपने लिए सबसे बेस्ट थिंग क्या डिसाइड की कि वो अपना एक servant, he become the servant of one, कि वो एक ऐसे का सर्वेंट बनेगा, किसी का ऐसे का सर्वेंट बनेगा who was stronger than anyone on earth, जो पृथ्वी पर जो सबसे स्ट्रोंगर है ना, वो ऐसे व्यक्ति को ढूंढेगा, वो किसी ऐसे एनिमल को या फिर किसी पर्सन को ऐसे को ढूंढेगा जो अर्थ पे सबसे स्ट्रोंगर है। And he set out to find such a master, और उसने जो है एक ऐसे मास्टर की तलाश स्टार्ट कर दी।
He walked and walked and he met a kinsman of his, a big wolf who was as strong as he he was fierce. He walked and walked, वो घूमता रहा घूमता रहा, and he met a kinsman of his, और उसने जो है अपना एक मास्टर मिला, ए बिग वोल्फ, एक बहुत बड़ा भेड़िया, एक भेड़िया, who was as strong as he was fierce, वो इतना ही स्ट्रॉन्गर था जितना कि वो फायर्स होता है डरावना, वो उतना ही जो है डरावना भी था। Where are you doing, where are you doing dog, the wolf ask. Wolf ने पूछा कि डॉग से तुम कहाँ पर जा रहे हो? I am looking for someone to take up service with, would you like to be masters wolf. उसने पूछा कि मैं किसी ऐसे की जो है सर्विस देने जा रहा हूँ जो इस धरती में सब, धरती पर सबसे शक्तिशाली हो, would you like to be my master wolf. Wolf से वो पूछने लगा कि क्या तुम मेरे मास्टर बनोगे? I don't see why not, the wolf said, and this agreed upon the two of them went on together. I don't see why not, वो कहता है कि मैं क्यों नहीं बनूंगा। द वोल्फ सेड, वोल्फ ने कहा कि मैं क्यों नहीं बनूंगा। And this agreed upon the two of them went on together, और वो दोनों इस बात पर एग्री हो गए और जो है एक दूसरे के वो, वो जो वोल्फ है वो उसका मास्टर बन गया और जो डॉग था वो उसका सर्वेंट बन गया। They walked and talked, they walked and they walked and they all of a sudden of wolf lifted his nose. एक दिन वो चल रहे थे, चल रहे थे तो अचानक से जो वोल्फ है उसने अपनी नोज उठाई, स्निफ्ड और सूंघा, darted quickly off the path and into the bushes and crept deeper into the forest. उसने जो है अपनी नोज को ऊपर उठाया, सूंघा और वो जो है उसने अपना रास्ता बदल लिया। क्विकली, जल्दी से उसने अपना जो है पाथ ऑफ कर लिया, रास्ता बदल लिया और वो छुप गया कहाँ पे, वो बशेज झाड़ियों के पीछे जाके, झाड़ियों के पीछे जाके वो छुप गया। Crept deeper into the forest, बिल्कुल जो फॉरेस्ट के बिल्कुल डीप वाली साइड में होती है ना, उन झाड़ियों में जाकर वो छिप गया। The dog was much surprised, अब जो डॉग है वो काफ़ी सरप्राइज हुआ। What's come over you master, master आपके साथ क्या हुआ? ही आस्क, उसने पूछा कि भाई ऐसा क्या हुआ मास्टर जो आप बुशेज के पीछे जाके छुप गए। What has frightened you so, किस चीज़ से आप इतना डर गए हो, आप जो है किस चीज़ से इतना डर गए हो, उसने पूछा। Can't you see there is a bear out there and he might eat up both of you and me. वो कहता है कि तुमने देखा नहीं कि वहाँ पर एक बियर था, भालू था, जो हम दोनों को खा लेता, तुम्हें भी और मुझे भी, हम दोनों को जो बियर है वो खा लेता। किसने बोली ये बातें? ये बातें जो है वॉल्फ ने बोली उस डॉग को।
Seeing that the bear was stronger than the wolf, the dog decided to take up service with him and he left the wolf and asked the bear to be his masters. अब ये सब चीज़ें देख के जो डॉग है उसने कहा कि भाई वोल्फ से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बियर होता है, तो उसने कहा कि मैं आपकी सर्विस को अभी छोड़ रहा हूँ, अब मैं जो है बियर को अपना मास्टर बनाऊंगा। And ask the bear to be his master, और उसने जो है जाके बियर से पूछा कि क्या आप मेरे मास्टर बनोगे। The bear agree to this readily, और जो बियर है वो उसकी इस बात से रेडी हो गया। एंड सेड, और कहा, let us go and find a herd of cows, I will kill a cow and then we can both eat our fill. वो कहता है कि चलो अब हम चलते हैं, हम कोई जो है गायों का झुंड ढूंढेंगे और मैं गायों को मारूंगा और फिर हम अपना जो है भोजन बनाएंगे। They walked on and so, uh, soon saw a herd of cows, but just as they were about to come up it to, they were stopped by a terrible noise. The cows were mooing loudly and running and running in a panic in all direction. They walked on and soon saw a herd of cows. जैसे जैसे वो चल रहे थे तो उन्होंने देखा कि एक गायों का झुंड है वो आ रहा है। But just as they were about to come up it, लेकिन जैसे ही वो उनके नज़दीक आने वाले थे, they were stopped by a terrible noise, तो एक भयानक सी आवाज़ आने लगी, वो वहीं पर उसको सुन के रुक गए, वोल्फ भी और डॉग भी, ओ सॉरी बियर भी और डॉग भी। And the cows were mooing loudly, जो गायें हैं वो तेज तेज आवाज़ निकाल रही है, जो टेरिबल वॉइस है उसको मोइंग बोलते हैं। And running in a panic in all direction, और वो जो है पैनिक में इधर उधर भाग रही हैं, कभी कहाँ पे भाग रही हैं तो कभी कहीं भाग रही है। The bear looked out from behind a tree and then he too ran hastily deeper into the forest. और जो भालू है उसने भी जो है एक ट्री के पीछे जो है खड़े होकर देखा और वो भी फिर जो है जंगल के अंदर की तरफ भागने लगा तेजी से। अब देखो क्या देखा बियर ने, आगे देखेंगे। Now why did I have to come here, said he to the dog. It is the lion who rules the forest in these parts. Now why did I have to come here, वो कहता है कि अब हम यहाँ पे क्यों आए हैं। Said he to the dog, उसने जो है डॉग से कहा, भालू ने डॉग से बोला कि अब तुम्हें पता है हम यहाँ पे क्यों आए हैं। इट इज़ द लॉयन, क्योंकि यहाँ पे लॉयन है। Who rules the forest in these parts, और इन इन पार्ट्स में वो जो है जंगल में शासन करता है, क्योंकि वो जंगल का राजा है और लॉयन के जो पार्ट है वो फिक्स है फॉरेस्ट में कि भाई ये जो पार्ट है वो लॉयन के हैं और ये सभी जो पार्ट्स हैं वो लॉयन के हैं। द लॉयन हु इज ही, वो कहता है कि लॉयन, लॉयन कौन है? Don't you know he is the strongest beast on earth. वो कहता है कि तुम नहीं जानते वो धरती पर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल है। Well then I will say good boy to you, फिर मैं आपको भी गुड बॉय बोलूंगा। I want a master who is stronger than anyone on earth. वो कहता है कि मुझे तो एक ऐसा मास्टर चाहिए जो धरती पर सबसे स्ट्रॉन्गर है और आपसे भी स्ट्रॉन्गर अगर एनिमल है वो लॉयन है तो फिर मैं आपको भी गुड बॉय बोलूँगा, ऐसा बोला डॉग ने वोल्फ को। And off the dog went to ask the lion to be his master, और फिर डॉग ने जो है जाके लॉयन से पूछा कि क्या आप मेरे मास्टर बनोगे। The lion agreed to The lion agreed to it and the dog stayed with him and served him for a long time. It was a good life and he had nothing to complain of, for there was no stronger beast in the forest than the lion and no one dared touch the dog or offend him anyway. The lion agreed to it. Lion जो है इससे एग्री हो गया। And the dog stayed with him, और डॉग उसके साथ रहा। Serve him for a long and long time, और बहुत काफ़ी लंबे समय तक उसको जो है सर्व करता रहा, सेवा करता रहा लोयन की। It was a good life, उसका जो है एक अच्छा जीवन था। And he had nothing to complain of, अब उसके जो है किसी चीज़ से कोई शिकायत नहीं थी, अब वो काफ़ी खुश था। For there was no stronger beast in the forest than the lion, वो उसे पता है कि लोयन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनिमल अब कोई भी नहीं है। And no one dare touch the dog offend him in any way, अब किसी की कोई हिम्मत नहीं है कि वो जो है लोयन को या फिर डॉग को कुछ भी बोले, हानि पहुंचाए। But one day the two of them were walking side by side along a path that ran amid bare cliff, and all of a sudden the lion stopped. He gave a great roar and struck the ground angrily with his paw with such force that a hole formed there. Then he began to back away very quietly. But one day, लेकिन एक दिन, the two of them were walking side by side along a path that ran amid bare cliff. अब जैसे वो अपने रास्ता बनाते हुए दोनों लोयन और डॉग, दोनों मास्टर और सर्वेंट एक दिन जा रहे थे। The lion stop, अब जो लोयन है वो एकदम से स्टॉप हुआ, रुका। He gave a great roar, उसने जो है जोर से दहाड़ दी। And struck the ground angrily, और स्टक करने लगा, खोदने लगा वो ग्राउंड को गुस्से से, विद हिज पा, अपने पंजे के साथ। विद सच फोर्स दैट, इतने गुस्से से उसने उसको ऐसे स्टक किया, ए होल फॉर्म हेयर, वहाँ पर एक जो है होल बन गया। Then he began to back away very quietly, और फिर वो जो है वापस आ गया बहुत ही चुपचाप। What is it master, is anything wrong, asked the dog surprised. अब डॉग ने पूछा कि क्या हुआ मास्टर, क्या कुछ गलत है? I smell a man coming to this way, the lion said, he would better run for it or well we will be into the trouble. वो कहता है कि भाई मैंने, लोयन जो है डॉग से बोलने लगी, मैंने किसी आदमी को स्मेल किया है कि यहाँ पे कोई आदमी आया हुआ है और हमारे लिए काफ़ी अच्छा है कि हम यहाँ से जो है चले जाएँ, नहीं तो हमारे लिए ट्रबल हो सकता है, हम किसी जो है संकट में फंस सकते हैं, कुछ न कुछ हमारे लिए गलत हो सकता है। Oh well, then he, I will say goodbye to you lion, I want a master who is stronger than anyone on earth. वो कहता है कि फिर तो लोयन को, लोयन को बोला कि मास्टर अब तो फिर मुझे आपको भी गुड बाय बोलना पड़ेगा, क्योंकि मेरे को तो वही मास्टर चाहिए जो इस अर्थ पे सबसे स्ट्रोंगर है। And off the dog went to join the man, and he stayed with him and served him faithfully. This happened long, long ago, but to this day the dog is man's most loyal servant and knows no other master. And off the dog went to join the man's. उसके बाद फिर जो है डॉग ने आदमी की कंपनी को ज्वाइन किया and he stayed with him, और वो जो डॉग है वो आदमी के साथ रहता है एंड सर्व्ड हिम फेथफुली, और बहुत फेथफुली उसकी जो है सेवा करता है, सर्व करता है। This happen long long ago, अब ये काफ़ी काफ़ी समय से चलता आ रहा है। बट टू दिस डे, लेकिन आज के दिन the dogs the dog is man's most loyal servant, लेकिन जो आज डॉग है वो सबसे लॉयल सर्वेंट है मैन का, and knows no other master, अब उसको जो है किसी दूसरे मास्टर की कोई भी नीड नहीं है। तो आज का हमारा जो सेकंड लेसन है वो यहीं कंप्लीट होता है। कल फिर हम नेक्स्ट वीडियो के साथ आएंगे जिसमें हम थर्ड लेसन को डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.